Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Rama kaushal, देखिए आज आपके लिए measurementchart लेके आई हूँ। ये Boys और gentssweater measurement chart है। इसके अकॉर्डिंग आप gentssweater और boyssweate जो है वो इजी होके बना सकते हैं। तो देखिए, इससे पहले मैंने मैंने measurementchart अपने चैनल पे डाला हुआ है, वो गर्ल्स का और लेडीज़ कार्डिगन का measurementchart है। तो आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो मेरे चैनल पर जाकर आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगी, आप वहां से जाकर मेरा वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। मैं इसे थोड़ा जूम कर लेती हूँ। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने बॉर्डर स्टार्ट करना है अपना। तो बॉर्डर स्टार्ट करने के लिए हमने यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर साइज, यहाँ पर सारे साइजेस लिखे हुए हैं कि हमारे कौन कौन सा साइज है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बॉर्डर स्टार्ट करेंगे। तो बॉर्डर के जो स्टिचेस हैं वो स्मॉल में 100, मीडियम में 106, लार्ज में 110, एक्सेल में 116, डबल एक्सेल में 120 और ट्रिपल एक्सेल में 125 डालेंगे हम अपने बॉर्डर पे। ठीक है, तो बॉर्डर के ऊपर जो हम स्टिचेस बढ़ाते हैं तो 110 स्मॉल में, 116 मीडियम में, लार्ज में 120, डबल एक्सेल में 126, ट्रिपल एक्सेल में सॉरी डबल एक्सेल में 130 और 135। ठीक है, ये हम डाल सकते हैं। और ट्रिपल एक्सेल में 135 से 40 तक जो स्टिचेस है हम अपने बॉर्डर के ऊपर बढ़ा सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा बॉर्डर लेंथ। बॉर्डर लेंथ आपके ऊपर डिपेंड है। वैसे तो 2.5 इंचेस होती है, लेकिन आप 2.5 भी रख सकते हैं, 3 भी रख सकते हैं, 4 भी रख सकते हैं। जितना चौड़ा आपको बॉर्डर चाहिए उस हिसाब से आप बॉर्डर जो है वो लेंथ रख सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा बॉर्डर टू आर्म होल। ठीक है, बॉर्डर टू आर्म होल भी फ्रेंड्स जो है हाइट के ऊपर डिपेंड होता है कि आप किसके लिए बना रहे हो और कितनी हाइट है। ठीक है, तो ये नॉर्मल तो सेवन, सिक्सटीन और सेवनटीन इंच जो होती है वो नॉर्मल रहती है, लेकिन उसके बाद जिसके लिए भी आप बना रहे हो वो आप नाप कर, उतनी इसकी लेंथ कर सकते हो। ठीक है, अब आती है हमारी शोल्डर कटिंग। शोल्डर कटिंग जो होती है फ्रेंड्स वो हम 5 4 3 2 1 स्मॉल और मीडियम के लिए हम दोनों के लिए हम इतनी ही रखेंगे। लेकिन जब हमारी लार्ज, एक्सेल, डबल एक्सेल और ट्रिपल एक्सेल रहेगी तो हम 6 4 3 2 1 की हम शोल्डर कटिंग करेंगे। ठीक है, उसके बाद आता है हमारा राउंड नेक। तो राउंड नेक भी आप अपने अकॉर्डिंग रखिए, आप थोड़ा डीप पहनते हो, आप बिल्कुल ठीक पहनते हो, तो वो आपके ऊपर डिपेंड है आपने राउंड नेक कितना रखना है। वैसे राउंड नेक जो होता है वो 5 इंच, जब हमारा, आ, हमारा शोल्डर जो है हमारी कटिंग हो जाती है, जब हमारी शोल्डर की कटिंग होती है वहां से लेकर 5 इंच हमने ऊपर को बढ़ाना है। ठीक है, उसके बाद हम अपनी राउंड नेक की कटिंग करनी है। बाकी आपके ऊपर डिपेंड है, आप जो है सिक्स इंच पे भी कर सकते हो, आप सेवन इंच पे भी कर सकते हो, ठीक है। जिस तरह से आपको गला चाहिए उस हिसाब से आप ये नेक कटिंग जो है वो स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा वी नेक। वी नेक भी हमारा ऐसा ही होता है। कई वी नेक जो है वो थोड़ा डाउन पहनते हैं, तो वो वी नेक हम वहाँ से हम अपनी शोल्डर कटिंग स्टार्ट करते हैं, वहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। नहीं तो आप पूरा शोल्डर कटिंग करके जितना भी आप रख रहे हो पाँच चार तीन दो एक करके, उसके बाद आप वी नेक जो है वो कटिंग कीजिए। वैसे वी नेक की जो कटिंग होती है वो पाँच चार तीन तीन के बाद हम वी नेक की कटिंग करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। बाकी आपके ऊपर डिपेंड है, जैसे आपको ठीक लगे आप वैसे कीजिए। उसके बाद आती है हमारी आर्म होल टू शोल्डर, ठीक है। जब हम आर्म होल की कटिंग कर लेते हैं, वहां से शोल्डर तक की जो हमारी लेंथ होती है वो नाइन इंच होती है। नाइन इंच होती है हमारी स्मॉल और मीडियम के लिए, और लार्ज, एक्सेल, डबल एक्सेल और ट्रिपल एक्सेल के लिए हम ये टेन इंच रखते हैं, ठीक है। बाकी आप सब में अगर नाइन इंच रखेंगे तो वो भी ठीक रहेगा, वो भी चलेगा। उसके बाद आपका आता है शोल्डर स्टिचेस। जो शोल्डर स्टिचेस जो होते हैं वो मेरे जो शोल्डर पे स्टिचेस रहते हैं वो हैं, तो आप स्मॉल के लिए थर्टी फोर से थर्टी सिक्स भी रख सकते हैं, ठीक है। मीडियम के लिए भी इतना ही रखें, लार्ज के लिए थर्टी सिक्स से थर्टी एट और एक्सेल के लिए फोर्टी, फोर्टी टू, डबल एक्सेल के लिए भी आप फोर्टी, फोर्टी टू भी कर सकते हैं, ठीक है। और ट्रिपल एक्सेल के लिए forty two, forty four, forty six भी कर सकते हैं, पर इससे ज़्यादा नहीं, फोर्टी फोर भी इनफ होता है। उससे ज़्यादा अगर आपके रह रहे हैं फोर्टी सिक्स तो वो चल पड़ेंगे। ज़्यादा शोल्डर पे स्टिचेस रहेंगे तो वो शोल्डर लटकना शुरू हो जाता है, इसलिए आप इन स्टिचेस को जो है वो थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए ताकि। उसके बाद आता है हमारा राउंड नेक। राउंड नेक के लिए हम वन ट्वेंटी जो है वो स्मॉल के लिए रखेंगे, मीडियम के लिए भी हम इतना ही रखेंगे, लार्ज के लिए हम वन ट्वेंटी फाइव और एक्सेल के लिए हम वन ट्वेंटी फाइव, डबल एक्सेल के लिए वन थर्टी और ट्रिपल एक्सेल के लिए भी वन थर्टी। अगर इससे ज़्यादा आपके वन थर्टी फाइव भी हो जाएंगे तो कोई बात नहीं, वो भी आपके चल पड़ेंगे। लेकिन जो हमारा राउंड नेक और वी नेक होता है वो हम हमेशा ग्यारह नंबर या बारह नंबर की सिलाई पर बनाते हैं, ठीक है। बाकी अब आपकी ऊन पे भी डिपेंड है कि आपकी ऊन कैसी है, तो उस अकॉर्डिंग हमारा ये ग्यारह और बारह नंबर पर बनेगा, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा वी नेक। वी नेक जो होता है फ्रेंड्स, देखिए इसका जो हमारा फ्रंट होता है, फ्रंट पे हम seventy five to sixty five, seventy five to eighty five, ये हम फ्रंट नेक पर, देखिए ये हमारा फ्रंट नेक है, ये हमारा नेक है जो हम वी नेक बना रहे हैं, तो इसके दोनों साइड फ्रंट पे इधर भी आप सेवेंटी फाइव से एट्टी फाइव तक रख सकते हैं और इधर भी, क्योंकि इधर और इधर दोनों जो है वो सेम स्टिचेस होते हैं। हमारे बैक साइज में, हमारे बैक साइड में फोर्टी से लेकर फोर्टी फाइव तक स्टिचेस हम रख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा वी नेक हो गया। अब आते हैं हमारे स्लीव्स बॉर्डर, जब हम बॉर्डर अपना बाजू स्टार्ट करते हैं तो उस पर हम 48 स्मॉल में, मीडियम में भी 48 और लार्ज में 50, एक्सेल में 52, डबल एक्सेल में 50, 54 और ट्रिपल एक्स में 56 हम स्टिचेस रख सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है 56 रखे ट्रिपल एक्सेल में, या 54 भी कर सकते हैं, चार पांच घर ऊपर नीचे चल पड़ते हैं। उसके बाद आता है हमारा बॉर्डर के ऊपर। बॉर्डर के ऊपर आप 54, ठीक है, मीडियम में भी 54, लार्ज में 56, एक्सेल में 58, डबल एक्सेल में भी 58 और ट्रिपल एक्सेल में 60। बाकी हेल्थ के ऊपर डिपेंड है, क्योंकि ट्रिपल एक्सेल है तो वो हेल्थ ठीक होगा उनका, तो आप 60 स्टिचेस जो है वो बाजू पे रख सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम बॉर्डर लेंथ। वही बॉर्डर लेंथ आपने 2.5 रखनी है या 3 रखनी है, वो आपके ऊपर डिपेंड है। फिर हमारे जो टोटल स्टिचेस होते हैं, टोटल स्टिचेस जो हमारे जहाँ से हमारी आर्म होल की कटिंग शुरू हो जाती है वो टोटल स्टिचेस है ये। वहाँ पर हम मीडियम स्मॉल के लिए 100, मीडियम के लिए भी 100, लार्ज के लिए 110 और एक्सेल के लिए भी 110, डबल एक्सेल के लिए 116 और ट्रिपल एक्सेल के लिए 120 भी हो सकते हैं या 116 भी हो सकते हैं। 116 के बाद 120 तक ये ठीक रहता है, ठीक है। कटिंग होती है, जैसे हमने अपने फ्रंट साइड में कटिंग की है 5 4 3 2 1, वैसे ही कटिंग हमारी बाजू में भी होगी, ठीक है। तो बाजू में हम 5 4 3 2, इसमें हम एक नहीं घटाते हैं, दो के बाद हम हर सीधी सिलाई में दो दो घर घटाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। अब आपने अपनी लेंथ नाप लीजिए, अगर आपकी लेंथ जो है वो पूरी आ रही है और आपके ऊपर स्टिचेस बच रहे हैं, उसके बाद आप उनको एक साथ जितने भी स्टिचेस आपके बचते हैं एक साथ ही उन्हें घटा दीजिए, ठीक है। वैसे ही आपकी जो है अगर आप 6 4 3 2 की कटिंग कर रहे हैं तो या बाजू में भी आपकी 6 4 3 2 2 2 करके ये कटिंग हो गई, ठीक है। आपने दो घटा दिए, पहले 6 फिर 4 फिर 3 फिर 2, उसके बाद अपने हर सीधी सिलाई में दो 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 घर के दो दो घर करके वो घटाने हैं। दो घर अपने जो है वो सीधी साइड में और दो घर अपने दो घर अपने स्टार्टिंग में और दो घर अपने लास्ट में सीधी सिलाई में आपको ये घटाने हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया। और जैसे कटिंग आप अपने फ्रंट साइड में और बैक साइड में करेंगे वैसे ही कटिंग आप अपनी बाजू में भी करेंगे, ठीक है। उसके बाद आता है आपका राउंड नेक। तो राउंड नेक जो फ्रेंड्स होता है, उसके बाद हमारा जो राउंड नेक है, राउंड नेक में हमने बीच में सेंटर में 14 घर एक साथ घटाने हैं। उसके बाद 5 5 4 4 3 3 2 2 1 1, ठीक है। बाकी आप जो है अपने स्टिच देख लीजिए कि आपके ऊपर शोल्डर के लिए कितने स्टिच बच रहे हैं। अगर आपके शोल्डर के लिए ज़्यादा स्टिच बच, बच रहे हैं तो आप इसको 16 कर दीजिए बीच में, उसके बाद 5 4 3 2 1 करके इसे घटा दीजिए। अगर आपके शोल्डर में जो है वो कम स्टिच बच रहे हैं, जितने स्टिच मैंने आपको बताया है उससे अकॉर्डिंग कम बच रहे हैं, तो आप इनको कम कर दीजिए। आप 12 कर दीजिए यहाँ पे, 10 कर दीजिए यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गया फ्रेंड्स। ये जो चार्ट है फ्रेंड्स, ये आपके लिए एक आइडिया दिया है मैंने कि आप कितने साइज पर कितने स्टिचेस जो है अपने स्वेटर में लगा सकते हैं। बाकी जो है आपकी, देखिए आपकी ऊन के ऊपर भी डिपेंड होगा कि आपकी ऊन जो है वो किस टाइप की है, ठीक है, अगर आपकी ऊन मोटी है उसमें सिलाई भी मोटी होगी तो उसमें आपके स्टिचेस जो हैं ये कम पड़ेंगे। अगर आपकी ऊन पतली है तो आपके जो स्टिचेस है वो ज़्यादा पड़ेंगे। तो मैंने ये आपको ये जो है वो दस नंबर की सिलाई के अकॉर्डिंग आपको ये चार्ट बताया है। अगर आप केवल डिज़ाइन डाल रहे हैं तो केवल डिज़ाइन हमारा हमेशा टाइट रहता है, ठीक है, उसमें भी आपके स्टिचेस थोड़े ज़्यादा पड़ेंगे। अगर हम जाली वाला डिज़ाइन पर डाल रहे हैं, जाली वाला जो डिज़ाइन होता है वो हमेशा खुलने वाला डिज़ाइन होता है, तो उसमें हमारे जो स्टिचेस है इससे थोड़े से कम पड़ेंगे, ठीक है। बाकी जो है आपके हाथ के ऊपर भी डिपेंड होगा कि आपका हाथ जो है वो कैसा है, आपका हाथ लूज है, आपका हाथ टाइट है, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग उसको इन स्टिचेस को है जो है वो एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट भी ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको मिल जाए। तो आज की वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।